Welcome back. Ideas that have helped mankind, विचार जिसने मानव जाति के को बदल दिया। Ideas that have helped mankind, विचार जिसने मानव जाति के मदद किया, मतलब वो कौन से विचार थे जिसकी वजह से मानव जाति इतना डेवलप किया। आप जानते हैं कि जानवर भी बहुत पहले से है, मानव भी बहुत पहले से है, लेकिन ऐसी कोई बात तो रही होगी जिसकी वजह से मानव जाति इतना विकसित हो गया। तो इसी के ऊपर यह चैप्टर है। इसमें हम विचार करेंगे कि आइडियाज़, विचार, राय दैट हैव हेल्प्ड, जिसने मदद किया है मैनकाइंड को, मानव जाति को। Before we can discuss this subject we must form some conception as to the kind of effect that we considered a help to mankind. Let's see words first. पहले वर्ड्स देख लेते हैं। कॉन्सेप्शन मीन्स होता है अवधारणा। Before we can discuss this subject, इससे पहले कि हम इस विषय पर बात करें, we must form a conception, हमें निश्चित रूप से एक अवधारणा, एक विचार तैयार करना चाहिए, फॉर्म मीन्स बनाना, ठीक है। As to the kind of effect, कि यह किस प्रकार का प्रभाव, as to the kind of effect, कि यह किस प्रकार का प्रभाव, that we consider a help to mankind, जिसे हम मानते हैं कि मानव जाति के लिए मदद रहा। कहने का आशय यह है कि इससे पहले कि हम इस विषय पर कि वो कौन सी आइडियाज़ है, कौन से राय है जिसने मानव जाति को मदद किया, तो सबसे पहले तो ये विचार करें कि वो क्या अवधारणा है जिसे हम माने, वो किन चीज़ों को हम माने कि वास्तव में वो मानव जाति के लिए हेल्प रहा। Are mankind helped when they become more numerous. Numerous मतलब होता है अनगिनत, अनगिनत मतलब जिसकी संख्या ज़्यादा हो जाए, अनगिनत। तो यहाँ पे कहा जाता है कि आर मैनकाइंड हेल्प्ड, क्या मानव जाति को मदद मिला उसकी जनसंख्या बढ़ जाने से, मतलब वो बहुत ज़्यादा अनगिनत हो गए, जनसंख्या बढ़ गई, तो क्या इससे मानव जाति को मदद मिला?
और when when they become less like animals, या फिर जब वो जानवर के जैसा कम हो गए, मतलब शुरुआती दौर में मानव भी जानवर के जैसा थे, लेकिन जैसे जैसे समय बीतता गया वो जानवर वाला गुण छोड़ते गए। तो ये कहना चाहते हैं लेखक कि क्या कम जानवरों वाला गुण होने की वजह से मानव को मदद मिली? और व्हेन दे बिकम हैप्पियर, या मानव का खुश होना, जब वो ज़्यादा खुश होने लग गए, यह मदद किया मानव जाति को। और when they learn to enjoy a great diversity of experiences, diversity मतलब होता है विभिन्नता, या फिर जब मानव जाति ने भिन्न भिन्न प्रकार के जो तजुर्बा है, एक्सपीरियंसेज है, उसको इंजॉय करना शुरू कर दिया और उसको एंजॉय करना सीख लिया, विभिन्न तरह के परिस्थितियों में अपने आप को विभिन्न स्थितियों को एंजॉय करना जब सीख लिया मानव जाति, तो क्या इस बात ने मानव जाति को हेल्प किया? और when they come to know more, या फिर बहुत सारी चीज़ों के बारे में वो जानकारी बढ़ा लिया, इस बात ने मानव जाति को मदद किया। और when they become more friendly to one another, या फिर मानव जाति को इस बात से मदद मिली कि वे एक दूसरे से ज़्यादा दोस्ताना व्यवहार करने लग गए, मतलब एक दूसरे के प्रति ज़्यादा व्यवहार अच्छा रखने लग गए, क्या इस बात ने, इस स्थिति ने मानव जाति को मदद किया? I think all these things come into our conception of what helps mankind. मुझे लगता है कि जब कभी भी हम मानव जाति के मदद के अवधारणा के बारे में बात करते हैं तो ये सारी चीज़ें हमारे दिमाग में आती है। And I will say a preliminary word about them. Preliminary मतलब होता है प्रारंभिक, प्राथमिक। और मैं इन चीज़ों के बारे में जो प्राथमिक बातें हैं, शुरुआती बातें हैं, जो प्रारंभिक बातें हैं, वो बताना चाहूँगा, वो कहना चाहूँगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। The most indubitable respect in which ideas have helped mankind is numbers. हमारे पास एक वर्ड है इनड्यूबिटेबल। इनड्यूबिटेबल का वही मीनिंग है जो अनडाउटेबल का मीनिंग होता है, निसंदेह, मतलब जिस पे हम संदेह नहीं कर सकते। तो कहते हैं आइडियाज़ के बारे में अगर हम बात करें तो निश्चित रूप से इसमें कोई शक नहीं है कि मानवों का, मानव जाति का संख्या बढ़ जाना, इनकी जो मैनकाइंड का जो नंबर्स बढ़ गया, इनकी संख्या बढ़ गया, इसने मानव जाति को मदद किया।
There must have been a time when Homo sapiens was a very rare species subsisting precariously subsisting precariously in jungles and caves, terrified of wild beasts, having difficulty in securing nourishment. चलिए पहले वर्ड्स कर लेते हैं। There must have been a time when Homo sapiens, Homo sapiens आप जानते हैं शुरुआती दौर के मानव जाति, होमोसेपियंस को हिंदी में भी होमोसेपियंस ही कहेंगे, आदि मानव आप कह सकते हैं। वाज वेरी रेयर, रेयर मतलब विरले, दुर्लभ, स्पेसिस मतलब प्रजाति, तो ये दुर्लभ प्रजाति थे। सबसिस्टिंग मतलब होता है जीवन निर्वाह करना, पर आधारित रहना, जीवन निर्वाह करना। प्रीकैरियसली, प्रीकैरियसली मतलब होता है जोखिम भरा या खतरनाक तरीके से, जोखिम भरी तरीके से और या खतरनाक तरीके से। जंगल्स आप जानते हैं जंगल, और केव्स मतलब होता है गुफा। टेरिफाइड, टेरिफाइड मतलब डरा हुआ, भयभीत। आप वीडियो को पॉज करके वर्ड मीनिंग लिख लेंगे। Terrified of wild beasts, wild मतलब होता है जंगली और बीस्ट्स मतलब जानवर। Having difficulty in securing, secure करना मतलब प्राप्त करना। न्यूरिशमेंट, न्यूरिशमेंट का मतलब होता है पोषण, खाना, भोजन, पोषण, भोजन या पोषण कह लें। ये है केव का meaning. Okay, now let's see, कहते there must have been a time, निश्चित रूप से एक समय रहा होगा, when Homo sapiens was a very rare species, जब मानव जाति एक दुर्लभ, जो, जो आदि मानव थे वो बहुत दुर्लभ प्राणी रहे होंगे, दुर्लभ प्रजाति रहे होंगे। कहने का मतलब एक समय जरूर रहा होगा जिस समय मानव जाति, जो शुरुआती दौर के मानव थे, उनकी संख्या बहुत कम रही होगी, बहुत दुर्लभ से मिलते रहे होंगे, और जो रहे भी होंगे subsisting precariously in jungles and caves, जो रहे होंगे वो जंगल में और गुफाओं में बहुत खतरनाक तरीके से जीवित रहे होंगे।
बहुत मुश्किल लाइफ जीते रहे होंगे। क्यों? वहाँ क्या था? वहाँ टेरिफाइड ऑफ वाइल्ड बीस्ट, वहाँ पे जंगली जानवरों से डरे होंगे। Having difficulty in securing nourishment, और उन्हें भोजन को प्राप्त करने में भी दिक्कत होती रही होगी। ठीक है, भोजन चूंकि पहले ज़माने में क्या था, जो मानव जाति थे उसकी संख्या बहुत कम थी, तो उन्हें वो जंगली जानवरों को मार कर खाते थे, अब बहुत खतरनाक जो जानवर होता था उन्हें ही मार देता था, तो उन्हें भोजन के लिए बहुत परेशानी निश्चित रूप से होती रही होगी। तो यहाँ पर लेखक का कहने का आशय यह है कि जब लोगों की जनसंख्या बढ़ी होगी तो इस मामले में मानव जाति को हेल्प मिली होगी। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं। Okay, at this period, at this period the biological advantage of his greater intelligence, which was cumulative because it could be handed on from generation to generation, had scarcely begun to overweigh the disadvantage of his long infancy, his lessened agility as compared with monkeys, and his lack of air suit protection against cold. Let's see words first. At this period, इस समय में, the biological advantage, biological advantage का मतलब यह हो गया हमारे जो शारीरिक बनावट है उस शारीरिक बनावट से संबंधित लाभ। तो बायोलॉजिकल एडवांटेज मतलब आप लिख लेंगे शारीरिक बनावट से संबंधित लाभ ऑफ ग्रेटर इंटेलिजेंस, इंटेलिजेंस मतलब तेज होना, बुद्धि होना, बुद्धिमत्ता होना, which was cumulative, cumulative मतलब इकट्ठा होना, एक साथ मिल जाना, इकट्ठा होना, because it could be handed on from generation to generation. Handed on मतलब होता है पास करना, एक आदमी के द्वारा दूसरे आदमी के द्वारा, एक आदमी के द्वारा दूसरे आदमी को देना। तो यहाँ बात की जा रही है जनरेशन, जनरेशन मतलब क्या होता है पीढ़ी, तो एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी को हैंड ओवर करना, हैंड ऑन करना मतलब क्या, देना। हैड स्कार्सली, स्कार्सली मतलब होता है मुश्किल से, हार्डली स्कार्सली, मुश्किल से, बिगन, बिगन मतलब शुरू होना, टू ओवरवे, ओवरवे मतलब होता है ज़्यादा, तुलनात्मक रूप से ज़्यादा होना। डिसएडवांटेज मतलब नुकसान, ऑफ लॉन्ग इन्फेंसी, देखो इन्फेंसी वर्ड जो बना हुआ है, इन्फेंट मतलब होता है नवजात, तो इन्फेंसी मतलब हो गया शुरू का समय, शुरू का काल या समय, जिसको हम शैशव काल भी कहते हैं, शैशव, शैशव काल।
ठीक है। His लेसेंड, लेसेंड मतलब कम, एजाइलिटी मतलब होता है चंचलता, उग्रता, as compared with monkeys and his lack of hirsute. Hirsute मतलब शरीर के ऊपर बना हुआ बाल, जैसे जानवरों के देखते हैं बहुत बड़ा बड़ा बाल होता है तो वो क्या कहलाता है, हेयर सूट कहलाता है। और प्रोटेक्शन मीन्स रक्षा, सुरक्षा, अगेंस्ट कोल्ड मतलब ठंडा के विरुद्ध। तो ये हो गए वर्ड, वर्ड मीनिंग, आप लिख लें। अब हम लोग बात करते हैं इसके अर्थ को, अर्थ के लेकर के। At this period the biological dis, sorry, advantage of his greater intelligence, which was cumulative because it could be handed on from generation to generation, had scarcely begun to overweigh the disadvantage of his long infancy. His lessened agility as compared with monkeys and his lack of hirsute protection against cold. कहते हैं कि उस समय, जिस समय की बात की जा रही है, जब होमोसेपियंस थे, मानव जाति की शुरुआती दौर था, उस समय मानव का जानवरों से तेज होना, होने की जो बायोलॉजिकल प्रक्रिया थी, मानव का जानवरों से तेज होने का जो बायोलॉजिकल फायदा था, ये शायद शुरू नहीं हुआ था। क्यों? क्योंकि यह, अ, पीढ़ी दर पीढ़ी इकट्ठा होने में, एक, एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में जाने में तो लंबा टाइम लगा होगा। तो शायद उस समय मानव जो था, होमोसेपियंस के रूप में जो मानव था, वो अपने शैशव काल में था, अ, शुरुआती दौर में था, वो शैशव काल एक बहुत लंबे समय तक का था। तो यह एक उसकी गैर फायदा था, मतलब जो फायदे में नहीं था। तो उस समय शायद शुरू भी नहीं हुई थी, मतलब होमोसेपियंस जिस समय थे उस समय मानव जाति संभवतः जानवर से ज़्यादा तेज नहीं थे। हाँ, एक कमी तो जरूर था कि मानव जाति अगर बंदरों से तुलना की जाए तो उसकी तुलना में कम चंचल थे, कम उग्र थे, ठीक है। तो ये एक नुकसान ही था उल्टा। और दूसरा ये कि जानवरों को बचाने, बचने के लिए कई जानवर हैं जिसके पास ठंड के मौसम में बाल उगाते हैं, तो बाल की वजह से वो ठंड में बच जाते हैं। लेकिन होमोसेपियंस के साथ ऐसा भी नहीं था। होमोसेपियंस को ठंडा में शरीर पे बाल नहीं होते थे, इतने, इतने सारे बाल नहीं होते थे कि वो ठंड से बचा सके। तो ये कह रहे हैं कि उस समय मानव जाति को, होमोसेपियंस को, अ, कई तरीके से वो पीछे ही थे, नुकसान में ही थे, उन्हें बहुत ज़्यादा फायदा नहीं था। चलिए नेक्स्ट, अब हम बात करते हैं in those in those days, उन दिनों, the number of men must certainly have been very small. उन दिनों निश्चित रूप से मर्दों की, मेन यूज किया गया है आदमियों की, मर्दों की, ये लोगों की संख्या निश्चित रूप से बहुत कम रही होगी। The main use to which throughout the ages men have put their technical skill has been to increase the total population. क्या कहना चाहता है? The main use, जो मुख्य रूप से जो प्रयोग था, टू विच जिसे, थ्रू आउट द एजेस मतलब भिन्न भिन्न कालों में, हमारे जो जीवन का विभिन्न काल रहा है, पाषाण युग, नौ पाषाण युग, तो अलग अलग एज रहा है, अलग अलग काल रहा है, तो उन सभी कालों में men have put their in technical skill, कि मानव ने अपनी तकनीकी गुण को has been to increase the total population, उसका प्रयोग किया होगा। मानव ने अपने तकनीकी जो गुण रहा होगा, उसके पास जो भी अकल रही होगी या जो भी तकनीक से संबंधित ज्ञान रहा होगा, उस सब तकनीक का प्रयोग केवल इसलिए किया होगा कि कैसे जनसंख्या वृद्धि हो, मतलब जनसंख्या को बढ़ाने में निश्चित रूप से उसका प्रयोग किया होगा। I do not mean that this was the intention, but it was in fact the effect. कहते हैं कि मेरा कहने का मतलब ये नहीं है कि उन लोगों ने यह प्लानिंग किया होगा, होमोसेपियंस जो लोग रहे होंगे उन लोगों का ऐसा इरादा रहा होगा, इंटेंशन मीन्स इरादा, उन लोगों का ऐसा इरादा रहा होगा कि चलो हम जनसंख्या बढ़ाते हैं तो फिर हमारा कल्याण होगा या हम ज़्यादा विकसित हो जाएंगे, ऐसा नहीं रहा होगा, लेकिन वहाँ पे जो स्थिति थी उसका प्रभाव रहा होगा, चूँकि जंगली जानवर वगैरह मार के खा जाते रहे होंगे, मार देते होंगे, तो उन जंगली जानवरों से बचने के लिए जहाँ ज़्यादा जनसंख्या रहती होगी उसे कंफर्टेबल फील होता होगा, उन्हें सुरक्षा ज़्यादा प्रदान होता होगा, तो शायद इसका प्रभाव रहा हो जिसकी वजह से उन लोगों ने जनसंख्या की वृद्धि की हो। If some if this is something to rejoice in then we have occasion to rejoice. Rejoice मतलब होता है आनंद लेना, खुशी मनाना, ओकेजन मीन्स अवसर। कहते हैं कि अगर इसको आप समझते हैं आनंद लेने वाली बात है, मत कौन सी बात को आनंद लेने वाली बात, कि लोगों ने जनसंख्या को बढ़ाया, तो निश्चित रूप से आज इस तरह का खुश होने का अवसर है। Third paragraph, we have also become in certain respects progressively less like animals. आप नोटिस करेंगे कि सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहला क्वेश्चन राइटर ने उठाया है, क्या उठाया है कि are mankind helped when they become more numerous, जनसंख्या बढ़ने वाली बात की है, और वही बात सबसे पहले लेखक ने डिस्कस किया पहले दूसरे पैराग्राफ में। अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या उन्होंने रेज किया, when they become less like animals. तो जाहिर सी बात है अब जो ऑथर है इस पॉइंट पे जिक्र करेगा। तो let's see, अब देखिए है ही यहाँ थर्ड पैराग्राफ में यही बात डिस्कस की गई है। We have also become in certain respects progressively less like animals. In certain respect का मतलब हो गया कुछ खास मायनों में। इन सर्टेन रिस्पेक्ट फ्रेज है जिसका मतलब हो गया कुछ खास मायनों में, आप लिख लेंगे। We have also become in certain respects progressively, progressively मतलब होता है तरक्की करते हुए, आगे बढ़ते हुए, लेस लाइक एनिमल्स। कहने का मतलब यह है कि लेखक इस बात को मानते हैं कि निश्चित रूप से आ, काफ़ी कई चीज़ों में हम लोग, मतलब मानव जाति अब जानवरों जैसा नहीं रहा, जानवरों से अपने आप को भिन्न किया है, जानवर जैसा कमी किया है, जानवर जैसे गुण को कमी किया है। I can think in particular of two respects. ये जो बातें मैं बोल रहा हूँ कि जानवरों जैसा गुणों की कमी आई है, तो इसको मैं दो मायनों में बता सकता हूँ। रिस्पेक्ट्स मतलब मायना। फर्स्ट, पहला ये that acquired as oppose to congenital. Congenital मतलब होता है जन्मजात, जन्म से ही। कॉन्जेनिटल का मतलब होता है जन्मजात। कुछ गुण तो ऐसा होता है कि जन्म से ही मिला होता है, भगवान के द्वारा मिला गया होता है। तो वही कहता है I can think in particularly particular of two respects, दो मायन, दो मामलों में, दो मायनों में तो मैं ये बात बोल सकता हूँ कि मानव जाति जो है जानवरों जैसा नहीं रहा, जानवरों से कम उग्र हो गया। पहला कि that acquired as oppose to congenital skills play a continually increasing part in human life. अब देखिए क्या कहता है, that acquired, मानव जाति के बारे में कह रहा है कि उसने एक्वायर्ड किया विपरीत, जो जन्मजात नहीं है उसके विपरीत। कुछ गुण तो जन्म जन्म से आता है, लेकिन कुछ गुण ऐसा जो जन्म से नहीं मिला हुआ है, उसके अलावा उसने एक्वायर्ड किया। एक्वायर्ड किया मतलब हासिल किया, सीखा स्किल्स, गुण को, ठीक है। और वो गुण क्या करता है, play a continually increasing part in human life. और वो जो गुण लगातार मानव जीवन में बढ़ता गया, मतलब स्किल्स को डेवलप करने वाली गुण लगातार मानव जीवन में बढ़ता गया। एक तो ये बात है जिसकी वजह से मानव जानवर जैसा कम हुआ। And secondly that assuming more and more dominates impulse impulse. चलिए पहले वर्ड मीनिंग कर लेते हैं।
सेकेंड लिखा था एज्यूमिंग। एज्यूमिंग मतलब होता है मान लेना या रूप शुरू करना भी होता है इसका मीनिंग, रूप आकार लेना भी होता है, बहुत सारा मीनिंग होता है एज्यूम का, रूप लेना। देखते हैं यहाँ पे कौन सा सूटेबल मीनिंग बैठता है। Secondly that assuming more and more dominates impulse. दूसरा कि मानव जाति ने जो डोमिनेट्स करने वाली इंपल्स है, डोमिनेट करना मतलब कि हावी होना, और इंपल्स मतलब क्या होता है? आवेग। आवेग क्या होता है? दिल की धड़कन, मन, इच्छा। तो कहता है दूसरा क्या कि लोगों में डोमिनेट करने की बातें हावी होने लग गई। पहला ये कि उसने स्किल सीखा, और दूसरी बात ये कि दूसरे पे हावी हो, दूसरे पे राज करे, दूसरे पे शासन करे, दूसरे पर अपना हुक्म चलाए, ये इस तरह की प्रवृत्ति मानव में अधिक से अधिक रूप लेने लग गई, बढ़ने लग गई। In these respects we have certainly become progressively less like animals. इन मायनों में निश्चित रूप से हम लोग जानवरों की तरह कम हो गए हैं, तरक्की करके हम लोग जानवरों की तरह कम हुए हैं, मतलब जानवर उल्टा दिशा में तरक्की किया है, हमने इसके विपरीत दिशा में तरक्की किया है, तो हम अब जानवरों की तरह नहीं रहे, हमने इसमें अच्छा प्रोग्रेस किया है। नेक्स्ट पैराग्राफ लेते हैं। एज टू हैप्पीनेस, निश्चित रूप से नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा था, आप देखेंगे हमने दो पॉइंट्स राइटर के कवर हो गए। एक की क्या पॉपुलेशन बढ़ने से मानव जाति को हेल्प मिला, इसकी चर्चा कर दी। हाँ, क्या मानव लेस जानवर जैसा बन गया है, इसकी भी चर्चा कर दिया, इसके लिए भी हाँ हो गया। अब हमारा नेक्स्ट है, और व्हेन दे बिकम हैप्पियर, क्या मानव जाति को इस बात से मदद मिली कि वो ज़्यादा खुश हो गए, मतलब खुशी होने से मानव जाति को क्या मदद मिली? तो चलिए इस पॉइंट पे क्या है राय। एज टू हैप्पीनेस, जहां तक खुशी की बात है, I am not sure, मुझे पता नहीं, मैं पूरी तरह से आश्वस्त नहीं हूं। Birds it is true die of hunger in large numbers during the winter. हाँ, चिड़ियाएं जो होती है वो चिड़ियाएँ जो होती है बड़ी संख्या में, चिड़ियाएँ जो होती है बड़ी संख्या में विंटर के दौरान मर जाते हैं। बर्ड्स, चिड़ियाएँ, इट इज ट्रू, सत्य है, die of hunger in large numbers during the winter, ठंड के मौसम में बड़ी संख्या में चिड़ियाएँ मर जाती हैं। If they are not birds of passage, अगर वो बर्ड्स बहुत सारे समूह में ना हो तो, but during the summer they do not foresee this catastrophe और remember how nearly it befell them in the previous winter. Let's do the word first. But during the summer, लेकिन गर्मी के दौरान, they do not foresee, foresee मतलब पहले से अंदाजा लगा लेना, पहले से भांप लेना या अंदाजा लगा लेना, कोई भी चीज़, कोई घटना घटित होने वाली है तो उसका अनुमान लगा लेना, ठीक है। और कैटेस्ट्रोफ मतलब होता है विपत्ति, नुकसान, कोई बहुत बड़ा आफत, कोई आफत आने वाली है उसका पता पहले से लग जाए। और पहले बाकी तो सिंपल वर्ड है। चलिए, कहता है कि बड़ी संख्या में ठंड के मौसम में चिड़ियाएँ मर जाती है, लेकिन गर्मी के मौसम फिर आता है तो उसे यह अंदाज़ा ही नहीं होता है कि अरे इतनी बड़ी विपत्ति, ठंड, गर्मी के बाद फिर ठंड आएगी और ठंड में फिर इतनी बड़ी विपत्ति, इतना बड़ा पहाड़ टूटने वाला है। हाँ, और remember how nearly it befell them in the previous winter, उसको इस बात का याद नहीं रहता है कि बिफेल, बिफेल मतलब होता है बुरा होना, इस बात का उसे याद ही नहीं रहता है कि अरे पिछली बार जाड़ा के मौसम में कितना बड़ा नुकसान हुआ था, कितना बुरा हुआ था। With, with human beings the matter is otherwise, लेकिन अगर मानव जाति की बात किया जाए तो बात अलग है, इस मामले में बात अलग है। I doubt whether the percentage of birds that will have died of hunger during the present winter is as great as the percentage of human beings that will have died from this cause in India and Central Europe during the same period. कहते हैं कि आई डाउट, मुझे शक है कि चिड़ियाओं के मरने का जो परसेंटेज था, जो प्रतिशत था, uh, that will have died of hunger during the present period winter, ये जो बात की जा रही है 1946-47 की, तो 1946-47 में जितनी चिड़ियाएँ भूख से मरी होगी वो उतना ज़्यादा होगा जितना कि मानव जाति भारत और मध्य मध्य यूरोप में उसी सेम पीरियड मतलब 1946-47 के दौरान मरे होंगे। उसकी तुलना में मुझे नहीं लगता है कि उतना ज़्यादा होगा जितना कि मानव जाति मरे हों। But every human death by starvation is preceded by a long period of anxiety and surrounded by the corresponding anxiety of neighbours.
कहते लेकिन मानव जाति जब भी भूखे भूख से मरा है तो वो उससे पहले एक बहुत लंबी चिंताओं के दौर से गुजरता है। मतलब क्या, उसे पता लग जाता है, उसे अंदाज़ा हो जाता है कि भाई भूखमरी का समय आने वाला है, तो एक लंबे दौर की चिंता से गुजरता है। और फिर जब उसके पास ये ऐसी आपत्ति आती है, surrounded by the corresponding anxiety of neighbours, और अगर किसी एक व्यक्ति के ऊपर या किसी एक समुदाय या एक समूह के ऊपर अगर भुखमरी या किसी तरह की विपत्ति आती है तो उसका प्रभाव उस और चिंता उसके पूरे पड़ोस पे पड़ता है। कोरस्पॉन्डिंग मतलब से संबंधित, एंजाइटी मतलब चिंता, नेबर्स मतलब पड़ोसी, तो पूरे पड़ोसी पे उसका पूरा उसका प्रभाव उन सभी पे पड़ता है। We suffer not only the evils that actually befall us but all those that our intelligence tells us we have reason to fear. कहता है इसलिए सिर्फ हम परेशान नहीं होते हैं जो परेशानियां हमारे ऊपर आ पड़ी होती है, हम बिफॉल मतलब होता है बुरी चीज होना, तो वास्तव में हमारे ऊपर जो एविल्स, जो बुराइयां, जो बुरी चीज़ें हमारे ऊपर होती है, केवल केवल उसी चीज़ से हम परेशान नहीं होते हैं, बल्कि हमारा माइंड, हमारी बुद्धिमत्ता भी हमें इस बात का ज्ञान देता है कि अरे ये डरने वाली चीज़ है, इसे ऐसा होगा तो ये ऐसा होगा। तो ये बुद्धिमत्ता के कारण भी हम परेशान होते हैं, डरते हैं, जबकि ऐसी स्थिति चिड़ियाओं के साथ नहीं होती है। ठीक है, विंटर में बहुत सारी चिड़ियाएं मर गई, लेकिन समर आते आते सारा भूल जाते हैं, उन्हें फिर पता ही नहीं होता है कि अगली विंटर में ऐसा कुछ होने वाले हैं, तो वो एकदम खुश होकर के जीते हैं, उनके चिंता नाम की कोई चीज़ होती ही नहीं है। लेकिन मानव जाति के साथ ऐसा नहीं है। उसके साथ अगर कभी कुछ बुरा हो गया है, अब उस बुरे होने के कारण ही केवल उसको डर नहीं लगता है, बल्कि आगे बुरा न हो या बुरा हो सकता है, इस बात का कारण, इस बात के डर के कारण भी मानव चिंतित हो जाता है और वो खुश नहीं हो पाता है। The curbing of impulses to which we are led by forethought, कहता है averts physical disaster at cost of worry and general lack of joy. Curb मतलब होता है रोकना, इंपल्स मतलब आवेग, मैंने ऊपर लिख दिया है, लेड बाय मतलब के कारण होना, फोरसाइट मतलब पहले से देख लेना, पूर्वानुमान लगा लेना, पूर्वानुमान कर लेना, एवर्ट्स मतलब मोड़ देना या रोक देना, मोड़ देना या रोक देना, फिजिकल डिजास्टर मतलब तबाही, बर्बादी, लैक ऑफ जॉय मतलब खुशी की कमी, वरी चिंता, ठीक है। ओके, तो कहते हैं कि the curb of impulses to which we are led by forethought averts. कहते हैं कि हमारे अंदर जो एक आवेग होता है, क्यों आवेग होता है, जो आने होने वाली आ, कारण है, तबाही है, इस सब की वजह से, तो इसको रोकने से अगर हम चिंताओं को या खुशी नहीं है इस चीज़ों को अगर हम रोक ले, इस तरह के आवेग को हम रोक ले, तो इससे क्या होगा, यह जो हमारी शारीरिक नुकसान होने वाली है, हमारी शारीरिक तबाही होने वाली है, इसको यह रोक देगा, मोड़ देगा। कहने का मतलब यह है कि अगर पूर्वानुमान मतलब कोई घटना घटित होने वाली है या कुछ बुरा होने वाला है, उस बात की चिंता करते हैं हम और खुशी नहीं मनाते हैं, इस चीज़ को, इस आवेग को अगर हम रोक ले तो बहुत सारी हमारी शारीरिक परेशानियां खत्म हो जाएगी, नहीं होगी। I do not think that the learned men of my acquaintance, even when they enjoy a secure income, are as happy as the mice that eat the crumbs from their tables while the erudite gentlemen snooze. देखिए अब यहाँ पे आ, पहले वाले दो जो क्वेश्चंस थे उसमें और इसमें डिफरेंस है। देखिए क्या डिफरेंस है, समझने वाली बात है। पहले वाले में क्या कहा है, पॉपुलेशन में वृद्धि किया और उसने मानव जाति को हेल्प किया, बिल्कुल सही बात है। दूसरे वाले में क्या कहा कि हैप्पीनेस है, उसने मानव जाति को हेल्प किया, और सॉरी दूसरी वाले में हमारा पॉइंट था, हाँ, लेस जानवर जैसा हो गए, वो हमें हेल्प किया। और तीसरी बात कर रहा है मानव जाति का खुशी के मामले में, तो यहाँ राइटर का है, लेखक का जो ओपिनियन है वो विपरीत है। कहता है I do not think, मुझे नहीं लगता है कि the learned man of my acquaintance, acquaintance मतलब होता है परिचित, जान पहचान का, कि मेरे जान पहचान में कोई विद्वान आदमी हो, लर्नड मैन हो, भले ही उसके पास एक निश्चित इनकम क्यों नहीं हो, एक सिक्योर्ड इनकम क्यों नहीं हो, वह उतना खुश नहीं है जितना कि जब वह आदमी टेबल पर, वह विद्वान आदमी, जेंटल आदमी, जेंटलमैन टेबल पर काम करते करते थक कर सो जाता है और उसी के टेबल के नीचे एक चिड़िया, सॉरी एक चूहिया क्या करती है, रोटी के जो टुकड़ा होता है, क्रम्स मतलब रोटी का टुकड़ा, उसको कुतरती रहती है और उसको कोई टेंशन नहीं रहता है, उस चूहिया को एकदम चिंता मुक्त रहती है और एकदम खुशी खुशी वो कुतरती रहती है। लेखक ये कहना चाहता है कि खुशी के मामले में मानव जाति पीछे है, जानवर शायद हमसे आगे है। एरुडाइट मतलब क्या होता है, विद्वान।
विद्वान। एंड स्नूज मतलब झपकी मारना, काम करते करते थक जाता है आदमी, झपकी मार लेता है, सो जाता है थोड़ा हल्का सा। इन दिस रिस्पेक्ट, इस मामले में, therefore I am not convinced, इस बात से मैं संतुष्ट नहीं हूं, that there has been any progress at all, कि खुशी के मामले में मानव जाति में कोई भी अगर तरक्की हुई हो, इस बात से मैं कन्विंस्ड नहीं हूं। मतलब मुझे लगता है कि मानव जाति ने बाकी प्रोग्रेस भले ही किया हो, पॉपुलेशन भले ही बढ़ा लिया हो, जानवरों जैसा कम गुण कर लिया हो, लेकिन खुशी के मामले में उतने खुश नहीं है जितने कि एक जानवर। तो बाद बाकी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Thank you very much, till then bye bye.